हेलो फ्रेंड्स, स्टडी फोर जे की एससबी में आपका स्वागत है फ्रेंड्स जैसा कि आपको पता है, काउंट एसिस्टेंट 2020 का स्लेबस हमने आउनलाइन सेरीस स्टार्ट करी हुई है तो उसके लिए हमने एक पहले वीडियो बना रखी है, स्लेबस के बारे में भी बताया है कौन सी बुक्स पढ़नी है, उसके बारे में भी बता रखा है और एक पहले हमने एक वीडियो बना रखे है part 1 जिसमें हमने basic terminology used in accountancy discuss करा था तो उसके कुछ points हमने पहले discuss करे हुए हैं बाकी के जो point है वो हम आज की वीडियो में discuss करने वाले हैं तो friends अगर आप इस channel पर नए हैं तो channel को subscribe करें और bell icon दबाना ना बोलें तो point number 8 जो आज का है वो हम start करते हैं तो हमारा फहलो point है expenses expenses cost incurred by a business in the process of earning revenue for example rent wages salary interest extra तो किसी भी business में जब हमारा जो main motive होता है वो होता है earning revenue तो जब हम earning revenue earn करते हैं तो उसके दोरान हमारे कुछ घर्चे होते हैं जिनको हम expenses बोलते हैं जैसे कोई एक firm है तो वो क्या कर दी है कि उसको business करने के लिए एक building की जरूरत है तो वो building में उसको rent भी पे करना रहता है तो जो उसका वो extra खर्चा है rent पे करना जा फिर salary पे करना तो वो सारा आ जाता है expenses में फिर आ जाता है point number 9 expenditure expenditure क्या होती है spending money for some benefit or property received for example purchase of goods machinery furniture extra तो expenditure क्या होती है कि हम money spend करते हैं और उसके बदले में हमें कोई benefit मिल जाता है जहां कोई property मिल जाते हैं जहां कोई चीज़ खरीद लेते हैं goods खरीद लिया या फिर कोई machinery खरीद ली तो उसको बोलते हैं हम expenditure वो खर्चे जिनके बदले में हमें कोई property जहां कोई benefit मिलता है तो उसको हम expenditure कहते हैं expenditure two type का होता है revenue expenditure और capital expenditure revenue expenditure क्या होती है if हमारा जो benefit है वो exhaust हो जाता है बिदिने air अगर हमारा benefit हमारी machinery जो भी है एक साल के अंदर-अंदर exhaust हो जाती है खतम हो जाती है तो उसको हम revenue expenditure कहते हैं on the other hand जो capital expenditure है उसमें क्या होता है कि हमारा जो benefit है वो एक साल से ज्यादा देर के लिए चलता है तो उसको हम capital expenditure कहते हैं for the period profit increases investment जब हमारा revenue बढ़ जाता है मतलब हमारी income बढ़ जाती है और expenses कम हो जाते हैं किसी period में तो उसको हम profit कहते हैं profit से क्या होता है कि हमारा जो business man है अगर उसको profit हो रहा है तो वो क्या करेगा investment बढ़ाएगा अगर उसको business में फाइदा हो रहा है तो वो क्या करेगा और investment करेगा ताकि उसको और profit हो तो 11th point है loss the excess of expenses of a period over its related revenue it decreases owner's equity तो loss क्या होता है नुक्सोन मतलब जब हमारे expenses बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और revenue बहुत कम हो जाता है हमारी income कम हो जाती है expenses बढ़ जाते हैं तो मतलब business जो है अब loss में चला जा गया है तो उसको हम loss बोलते हैं उससे क्या होता है owner की equity जो होती है वो decrease हो जाती है वो कम हो जाती है फिर next point हमारा gain a profit that arises from events or transactions which are incidental to business उसको हम gain बोलते हैं simple words में कहें तो gain क्या होती है जब एक इनसान है वो हम एक business कर रहे है मालों की वो biscuit बेच रहे है लेकिन उसके पास एक car है उसने क्या कि है कार को बेच दिया तो उसको profit हुआ वो जो profit है उसको gain में add करते है ना कि profit में वो profit नहीं है वो gain है gain उसको तब होगा जब उसने वो activity करी जो उसकी business के हिसाब से नहीं थी जो उसका business में नहीं थी क्योंकि वो deal करता है biscuit में उसकी जो company है वो business में deal sorry biscuit में deal कर रही है तो लेकिन उसको जो profit हुआ वो किस से हुआ उसकी car बेचने से तो इसलिए वो gain होगा ना कि profit तो अगला point है discount 13th point है discount discount क्या होती है it is the reduction in the price of goods sold तो goods के price में जो समान है उसके price में जब कटोती होती है तो उसको हम discount कहते हैं जैसे हम दुकान पे जाते हैं तो लिखा रहता है कि 10% discount 20% discount मतलब कि अगर वो 100% की चीज़ है तो आपको 10% discount करके 90 की दे देंगे तो वो 10% जो है वो आपका discount हो जाता है 14th point है voucher voucher क्या होती है the documentary advice in sport of a transaction वो document जो आपकी transaction को sport करते है जो बताता है कि आपने transaction करी है उसको हम voucher कहते हैं 15th point है cash memo cash memo document stating cash received for goods sold वो document जिसमें ये बताया जाता है कि आपने goods जो खरीदी है उसका cash जो है receive कर लिया है तो उसको बोलते है cash memo वो document जिसमें ये बता रखा होता है कि आपने cash payment कर दी है जब रसीब कर लिया है उसको बोलते cash memo invoice if we buy on credit जब हम credit पर कोई चीज़ खरीदते हैं तो हमें एक invoice मिलता है एक receipt मिलते है जिसको हम invoice कहते है जा फिर जिसको हम build भी कहते है तो ये हमें बाद में future में pay करने रहते है 17th point है receipt when we make a payment we get a receipt जब भी हम कोई payment करते हैं तो हमें receipt मिलते है इसी परकार हमारा 18th point है goods goods क्या होते है it refers to the products in which business unit is dealing एक business man एक business entity खोलता है business unit खोलता है firm enterprise खोलता है वो enterprise किस चीज़ का business कर रही है उन सारी चीज़ों को हम goods कहते हैं जैसे राम है उसने क्या कर दिया एक business man business खोला तो उसने एक firm खोली तो उसमें वो क्या कर रहा है कि कपड़ों का business कर रहा है तो वो क्या जाएगा उसका goods हो जाएंगे तो अगला हमारा point है 19th point drawings ड्राइंग क्या होती है withdrawal of money or goods by the owner for personal use जब owner अपने खुद के इस्तेमाल के लिए money का withdrawal करता है जो किसी goods का withdrawal करता है तो उसको हम drawings कहते है 20th point है purchases amount of goods procured by a business on credit or on cash for use or sale तो वो सारे goods जो businessman खरीदता है अपने use के लिए जाफिर sale के लिए business के use के लिए जाफिर उसकी sale के लिए तो उसको हम बोलते है purchases अगला point है stock it is a measure of something on a on hand goods it is a measure of something on hand goods stock क्या होती है measure of something on hand goods stock जो होती है दो परकार के होती है closing stock और opening stock अब stock सही से होता क्या है जो भी आपके पस goods पड़े हैं जिनकी कोई value है तो वो सारे के सारे आ जाते हैं आपके stock में आ जाते हैं अब closing stock क्या होता है amount of stock goods on closing date closing date पे आपके पस क्या क्या stock पड़े हैं आपके पास furniture है, इस तरह से कोई चीज है जिसका आप इस्तेमाल कर रहे हो business में, तो वो आपका stock आ जाता है तो अगर आप closing date पे जो आपके सही हैं, अच्छे हैं stock पड़े हुए हैं, उनको हम बोलेंगे closing stock, opening stock क्या होता है, amount of stock at the beginning of accounting, जब आपको कोई period accounting का सारा आपका opening stock में आ जाता है, 20th point debtors, debtors क्या होते हैं, debtors are the person who owe to an enterprise and amount तो debtors को होते हैं, माल लिया कि आपने उदार पर goods बेचे, तो जिसको भी आपने बेचे, वो आपको future में pay करेगा तो जिससे, जिससे हमें पैसे लेने होते हैं, वो हमारे debtors होते हैं, तो debtors हमारे asset भी होते हैं debtors वो होते हैं, जिन से हमें future में पैसे लेने रहते हैं, next point है creditor creditor क्या होते हैं, creditor our person to home money is owed creditor होते हैं, जब आप किसी से उदार पर कुछ चीज खरीते हो, तो वो आपको, वो आपकी creditor हैं, जिन जिन से, आपको जिसने आपको समान दिया है माली, आपने क्या कियागी, समान लेने के कही, तो आप समान लेके आगे, आपने पैसे नहीं दिये, आपने उदार पे लिया है, लेकिन आपको आज नहीं तो कल future में पे करने रहते हैं, तो creditor खत्म करते हैं हमारी वीडियो को तो अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को शेर करें ताकि और भी जो एस्पिरेंट से जेके ऐसे भी के इसका फाइदा ले सकें ओके थैंक यू फर लिसनिंग